रश्कास मैं हूं प्रदीप और आजके इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो है किसी भी अप्लिकेशन की नूटिफिकेशन को आप कैसे बंद कर सकते हो और वो भी किसी भी अप्लिकेशन की नूटिफिकेशन को बंद कर सकते हो तो दोस्तों किसी भी अप्लिकेशन की नूटिफिकेशन को बंद करने के लिए आपको सबसे पहले जो है उपर टैप करना है नूटिफिकेशन बार में और इसके अलाव दोस्तों यहां पर आपको सेटिंग्स का option मिलेगा जिसे हम गेर बोलते हैं इसके बाद दूस्तों आपको जो है थोड़ा नीचे आना है और यहां आपको जो है एप सका ओपशन नज़राएगा मैंणेज़ एप्स का इस option को select करने के बाद दोस्तों आपके phones में जितने भी applications हैं वो आपको जो है यहाँ पर नजर आएंगी तो आप जिस भी application के notification को बंद करना चाहते हो उसको आपको click करना है इसके बाद दोस्तों जो है आपको थोड़ा नीचे आना है नहीं नीचे नहीं आना है आपको यहाँ नीचे सामने नजर आगा एब permissions नजर आएंगी और इसके नीचे जो है notification का option आपको नजर आएगा तो दोस्तों यहाँ पर show notifications जो होता है यही हमें यहाँ ऊपर notification शो करता है तो यहाँ से हम इसे बंद कर सकते हैं तो इस तरह हमें इसके सभी notification जो है बंद हो जाएंगे आपक इक और application के notification को आपको बताता हूँ तो जैसे यह जो है screen recorder आपको ऊपर नजर आ रहा है screen recorder तो इसका notification भी जो है यहाँ से बंद हो जाएगा तो जो है हम notification में आते हैं और जो है हम ऊपर जो है तो दोस्तों यह भी जो है on है इसलिए जो है इसका notification बंद नहीं होगा क्योंकि मै इसी से record कर रहा हूँ अभी तो जो है हम कोई और एक और recorder मेरे mobile में है तो उसका हम notification बंद करते हैं चलिए तो यह notification में हमने click किया और show notification को हमने off कर दिया तो इस तरह इस particular application के सभी notification बंद हो जाएगे तो आपको जो है सभी apps में अंदर जाकर जो है notification को खुद one by one बंद करना होगा एक साथ किसी भी application का notification बंद नहीं होगा बस आपको click करना है और यहां नीचे जो है आना है और yes की जगा यह click करना है और यहां बंद कर दिना है तो इस तरह जो है notification बंद हो जाएगे तो दोस्तों यह था तरीका किसी भी application की notification को बंद करने का and I hope आपको ये वीडियो जो है helpful लगे हो तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगले वीडियो में फिर मिलेंगे